हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pcsmaker पे। मैं Manish Arya आज फिर आप लोगों के लिए एक टेस्ट लेके आया हूँ जो फ्रेंड्स हमारा टेस्ट नंबर 11 है, जो आपका फ्रेंड्स याद रखिएगा टॉपिक्स बाय फुल टेस्ट है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए ये बहुत ही अच्छा टेस्ट है जो आपके बीपीएससी जो छियासठवां जो बीपीएससी का एग्जाम जो होने वाला है उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट है फ्रेंड्स। तो देखिए पूरे यूट्यूब में ऐसा टेस्ट आपको नहीं मिलेगा, प्लीज़ आप एक बार विश्वास करके देखिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आज मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि फ्रेंड्स आज जो हम लोग पढ़ेंगे ना वो टेस्ट देने वाले किस टॉपिक से, तो विश्व के भूगोल है, ठीक है ना। तो विश्व के भूगोल का टॉपिक क्या है? ब्रह्मांड, सौरमंडल, पृथ्वी, चट्टानें, ज्वालामुखी, भूकंप और महाद्वीप। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पहले आपका टॉपिक्स मैं बता दे रहा हूँ कि आपका कौन सा टेस्ट है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ अगर आपका ये टॉपिक क्लियर नहीं है ना तो पहले जाइए और अब पहले जाके इस टॉपिक को क्लियर कीजिए और क्लियर करके तब टेस्ट देने का मज़ा ही कुछ अलग रहता है फ्रेंड्स, ठीक है। और हाँ फ्रेंड्स एक और बात आपको मैं ये कहना चाहता हूँ कि हाँ कि देखिए फ्रेंड्स आपका जो हिस्ट्री था ना वो हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री और वर्ल्ड हिस्ट्री वो दोनों कंप्लीट हो चुका है। मतलब क्या वन से लेके टेन तक आपका हिस्ट्री कंप्लीट हो हो चुका है। मतलब क्या एक टेस्ट में अगर फ्रेंड्स डेढ़ सौ क्वेश्चन है तो दस टेस्ट में यानी कि पंद्रह सौ क्वेश्चन हो गया, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा हिस्ट्री का पंद्रह सौ क्वेश्चन आपके अपने यूट्यूब चैनल pcsmaker पे अपलोड हो चुका है फ्रेंड्स। अगर आप नहीं देखेंगे तो प्लीज़ आप जाइए और देखिए एक बार जाकर टेस्ट, बहुत ही अच्छा टेस्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। प्लीज़ आप लोग देखिएगा ज़रूर। तो आते हैं अपने टेस्ट पे बिना टाइम गवाए हुए। देखिए तो फ्रेंड्स आज का हमारा टेस्ट जो ब्रह्मांड का फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या है कि महाविस्फोट सिद्धांत संबंधित है, तो किससे है? तो एक का B is the right answer, यानी कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि आकाशगंगा जिसको मिल्की वे वर्गीकृत की गई है, तो दो का A is the right answer, यानी कि सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में वर्गीकृत की गई है। अगला क्वेश्चन है कि थ्री नंबर की हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य का समय लगता है, तो कितना समय लगता है? तो तीन का C is the right answer, यानी कि पच्चीस करोड़ वर्ष समय लगता है। अगला क्वेश्चन है चार नंबर देखिएगा कि तारे का रंग सूचक है, तो क्या है तारे का रंग सूचक? तो चार का D is the right answer हो जाएगा, यानी कि उसके ताप पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा फाइव नंबर कि वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं कहलाती है, तो क्या कहलाती है? तो फाइव का A is the right answer, यानी कि चंद्रशेखर सीमा। अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर कि तारों के कारण घटित आकाशीय परिघटना कौन सी है? तो सिक्स का B is the right answer हो जाएगा, यानी कि कृष्ण विवर। अगला क्वेश्चन है सेवन नंबर कि कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था, तो किसने किया था? तो सात का friends C is the right answer, यानी कि एस चंद्रशेखर ने प्रतिपादित किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा अगला क्वेश्चन है आपका कि एट नंबर की ब्लैक होल ब्लैक होल अंतरिक्ष में एक पिंड है जो किसी भी प्रकार के विकिरण यानी कि रेडिएशन को बाहर नहीं आने देता है, इस गुण का कारण है इसका क्या? तो आठ का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि इसका बहुत उच्च घनत्व इसका कारण है। अगला क्वेश्चन है nine number, nine number question देखिएगा फ्रेंड्स कि हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल है। ठीक है, तो कितने हैं? तो नाइन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 88। ठीक है, तो हमारे अंतरिक्ष में 88 तारामंडल है। अगला क्वेश्चन है टेन नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी खगोलीय वस्तु नहीं है? तो टेन का C is the right answer यानी कि कृष्ण मास्टर, तो कृष्ण मास्टर खगोलीय वस्तु नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर कि निम्नांकित में से कौन अंतरिक्ष में नहीं पाया जाता है? तो ग्यारह का B is the right answer यानी कि ब्रिटल स्टार, तो ब्रिटल स्टार अंतरिक्ष में नहीं पाया जाता है। ठीक है, बारह नंबर क्वेश्चन है देखिएगा फ्रेंड कि एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि नक्षत्र। ठीक है, तो नक्षत्र कहलाता है। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर कि तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई है, तो क्या है? तो तेरह का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि प्रकाश वर्ष। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये आप लोग आंसर मिलाइएगा क्योंकि ये जो टेस्ट है फ्रेंड्स आपके आपके अपने आपके ये जो टेलीग्राम है उस चैनल पे आपको लिंक दिया, उसे ज्वाइन करके आप डेली टेस्ट दीजिए और टेस्ट से इसका आंसर मिलाइएगा तो फ्रेंड्स आपका रिवीजन बहुत अच्छा हो जाएगा फिर। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी नंबर कि यदि एक प्रेक्षक तारों को क्षितिज से लंबवत उठते देखता है तो वह अवस्थित होता है, तो कहाँ होता है? तो चौदह का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर है यानी कि विषुवत रेखा पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर कि जिस तारामंडल के तारों तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं वह है, तो वह कौन तारा है? तो पंद्रह का A is the right answer यानी कि सप्तऋषि। ठीक है, अगला क्वेश्चन है सिक्सटी नंबर कि निम्नांकित में से कौन अंतरिक्ष शब्दावली से संबंधित नहीं है? तो सिक्सटीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बाइट। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपका सौरमंडल, तो सौरमंडल से क्वेश्चन देखते हैं और इसको टेस्ट के देखते हैं। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा सौरमंडल का भाग नहीं है? तो सत्रह का D is the right answer यानी कि निहारिका, तो निहारिका इसका भाग नहीं है। अगला क्वेश्चन है एटी नंबर कि यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? तो अठारह का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि कॉपरनिकस ने कहे थे। अगला क्वेश्चन है आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि किस वैज्ञानिक ने पहली बार कहा था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु नहीं है? तो फ्रेंड्स उन्नीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ना वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यानी कि कॉपरनिकस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका बीस नंबर कि सौर मंडल में ग्रहों की संख्या है, तो सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो 20 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 8 है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, 21 नंबर क्वेश्चन है क्या कि सूर्य से दूरी के क्रम में निम्नलिखित में से कौन से दो ग्रह मंगल और अरुण यानी कि यूरेनस के बीच है? तो 21 का B is the right answer यानी कि बृहस्पति और शनि। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 22 नंबर कि सूर्य और पृथ्वी के मध्य ग्रह है, तो 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बुध एवं शुक्र है। अगला क्वेश्चन है आपका 23 नंबर कि पृथ्वी स्थित है, तो पृथ्वी स्थित है 23 का A is the right answer यानी कि शुक्र एवं मंगल के मध्य में बीच में स्थित है। अगला क्वेश्चन है 24 नंबर की सूर्य के निकटतम ग्रह है, तो कौन है? तो 24 का A is the right answer यानी कि बुध। अगला क्वेश्चन है 25 नंबर कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन हो गया, हीलियम तथा मीथेन प्रमुख गैसों जो विद्यमान होती है, तो 25 का B is the right answer यानी कि बृहस्पति, शनि तथा मंगल पर विद्यमान होती है। अगला क्वेश्चन है 26 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सौरमंडल का नहीं है? तो 26 का फ्रेंड्स जो राइट आंसर हो जाएगा ना वो क्या हो जाएगा देखिएगा, तो 26 का राइट आंसर हो जाएगा option number option number B यानी कि फ्लोरिडा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 27 नंबर कि सूर्य के केंद्र में अब उपस्थित पदार्थ होते हैं, तो क्या होते हैं? तो 27 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि गैस और प्लाज्मा के रूप में। अगला क्वेश्चन है 28 नंबर कि सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है तो 28 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि नाभिकीय संलयन द्वारा उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन है आपका 29 नंबर, 29 नंबर क्वेश्चन है क्या कि हीरक विलय एक दृश्य है जिसे देखा जा सकता है, तो 29 का C is the right answer यानी कि केवल पूर्णतया पथ चिन्ह के परिधीय क्षेत्र पर क्षेत्रों पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 30 नंबर क्वेश्चन है आपका कि सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सूर्य ग्रहण कब होता है तो याद रखिएगा प्रतिपाद यानी कि न्यू मून डे, तो सूर्य ग्रहण कब होता है तो याद रखिएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रतिपाद यानी कि न्यू मून डे। ठीक है, सूर्य ग्रहण होता है। अगला क्वेश्चन है क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट नंबर कि सूर्य का प्रभाव प्रभाव मंडल प्रकाश के अपवर्तन से उत्पन्न होता है, तो 31 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पक्षाभ कपासी मेघा के हिम स्फटिकों से में। ठीक है फ्रेंड्स, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। कुछ आपको फ्रेंड्स नया क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा तो टेंशन नहीं लेना, ठीक है ना। तो एक खगोलीय एकक वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट औसत दूरी है, तो 32 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी।
अगला क्वेश्चन है तैंतीस नंबर कि सूर्य और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी कितनी है? तो कितनी है? तो तैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि डेढ़ सौ गुना दस पावर छः किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है चौंतीस नंबर कि सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? तो फ्रेंड्स चौंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है पैंतीस नंबर कि पृथ्वी सूर्य से निकटतम दूरी पर होती है कि कब होती है? तो पैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि तीन जनवरी को। ठीक है, तो सबसे निकटतम कब होती है? तो तीन जनवरी को होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है thirty seven thirty six number कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाता है? तो थर्टी सिक्स का right answer option number B यानी कि बुध। अगला क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर कि दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है वे हैं, तो कौन कौन ग्रह है? तो थर्टी सेवन का B is the right answer यानी कि बुध और शुक्र, उनके पास कोई ग्रह उपग्रह नहीं है। अगला क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर कि ग्रह जिसका कोई उपग्रह नहीं है वह है, तो कौन है? तो थर्टी एट का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बुध के पास नहीं है। ठीक है, इस ऑप्शन के अनुसार। अगला क्वेश्चन है थर्टी नाइन नंबर कि सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह है, तो कौन है? तो थर्टी नाइन का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि शुक्र। तो शुक्र जो है वो सर्वाधिक गर्म ग्रह है। अगला क्वेश्चन है फोर्टी नंबर कि इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहते हैं? तो चालीस का C is the right answer यानी कि शुक्र यानी कि वेनस को भोर का तारा कहे या इवनिंग स्टार कहे, ये नहीं किसे कहा जाता है? तो शुक्र को कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है फोर्टी एट नंबर कि पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाला ग्रह का नाम है, तो फोर्टी वन का B is the right answer यानी कि शुक्र, शुक्र को ही कहा जाता है जुड़वी जुड़वा बहन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले यह कहा था कि पृथ्वी गोलाकार है? तो फोर्टी टू का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा यानी कि अरस्तु ने कहा था। ठीक है, कि पृथ्वी गोलाकार है। अगला क्वेश्चन है फोर्टी थ्री नंबर कि एक जीवधारी के रूप में पृथ्वी का वैज्ञानिक नाम है, तो फोर्टी थ्री का C is the right answer यानी कि ग्रीन प्लैनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर नंबर के पृथ्वी के तरल उभयंतर यानी कि आउटर कोर से भिन्न चंद्रमा का अभ्यंतर है, तो क्या है? तो चौवालीस का C is the right answer यानी कि श्यान श्यान द्रव। ठीक है, क्या है? तो श्यान द्रव है। अगला क्वेश्चन है फोर्टी फाइव नंबर कि भूपर पट्टी में बहुतायत में पाए जाने वाला रासायनिक तत्व है, तो क्या है? तो फोर्टी फाइव का A is the right answer यानी कि ऑक्सीजन। ठीक है, तो ऑक्सीजन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर कि पृथ्वी तक पहुंचने के लिए सूर्य से चला प्रकाश समय लेता है लगभग, तो कितना लेता है? तो फोर्टी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि आठ मिनट समय लेता है।
अगला क्वेश्चन है 47 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? तो कौन है? तो 47 का right answer option number C यानी कि सूर्य है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 48 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह पृथ्वी से निकटतम है? तो 48 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मंगल। तो मंगल सबसे निकटतम है पृथ्वी के। अगला क्वेश्चन है 49 नंबर कि पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? तो 49 का right answer option number A सही हो जाएगा यानी कि शुक्र। तो पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? तो शुक्र है। और निम्नलिखित कौन सा ग्रह पृथ्वी से निकटतम है? तो याद रखिएगा 48 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मंगल। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह ग्रह पृथ्वी से निकटतम है? तो मंगल। पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? तो यहाँ पे शुक्र हो जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन देखिएगा, दोनों क्वेश्चन है। ठीक है, तो 49 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और 48 का ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 50 नंबर कि पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगते हैं लगभग कितना समय लगते हैं? तो 50 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यानी कि तीन सौ पैंसठ तीन सौ पैंसठ पॉइंट टू फाइव दिन। अगला क्वेश्चन है आपका 51 नंबर कि अपने परिक्रमा पथ में पृथ्वी लगभग किस मध्य वेग मध्य वेग से सूर्य का चक्कर लगाती है? तो 51 का B is the right answer यानी कि 29.8 kilometre per second. Next question है 52 नंबर की पृथ्वी परिभ्रमण करती हुई प्रति मिनट करीब करीब कितनी दूरी तय कर लेती है? तो 52 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी 28 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है 53 नंबर कि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, तो कितनी झुकी डिग्री झुकी है? तो 53 का A is the right answer यानी साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। अगला क्वेश्चन है 54 नंबर कि दिन रात जिस कारण होते हैं वह है, तो वह क्या है? तो 54 का B is the right answer यानी कि भू परिभ्रमण। अगला क्वेश्चन है 55 नंबर कि जब दिन और रात की अवधि बराबर होती है तो सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है, तो 55 का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी यानी कि भूमध्य रेखा पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका 56 नंबर 56 नंबर क्वेश्चन है कि मौसम बदलने का क्या कारण है? तो 56 का जो राइट आंसर होता है क्या कारण है? तो 56 का right answer option number C यानी कि पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना व अपने अक्ष पर झुका होना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 57 नंबर कि अगर सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी एक चौथाई कम हो जाए तो सबसे अधिक संभावना किस बात की होगी? तो 57 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो देखिएगा 57 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कि हमारे वर्ष की अवधि कम हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है 58 नंबर की पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना अधिक रहती है। तो अधिक रहती है तो 58 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 23 डिग्री अक्षांश के पास। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 59 नंबर कि पृथ्वी के परितः घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई गेंद क्या होगी? तो 59 का देखिए right answer option number D यानी कि पृथ्वी के परितः उपग्रह के समान आवर्तकाल के साथ उसी के कक्षा में घूमती रहेगी। अगला क्वेश्चन है आपका 60 नंबर कि पृथ्वी ग्रह की संरचना में प्रावार यानी कि मेंटल के नीचे क्रोड निम्नलिखित में से किस एक से बना है? तो 60 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि लौह लोहा लोहा का बना है क्रोड। अगला क्वेश्चन है 61 नंबर कि एक ग्रह के दिन का मान और उसके अक्ष का झुकाव लगभग पृथ्वी के दिन मान और झुकाव के समतुल्य है, यह कथन किस ग्रह के संबंध में सही है? तो 61 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मंगल के विषय में यह सही है। अगला क्वेश्चन है 62 नंबर कि मंगल पर जीवन की उपस्थिति के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक अवस्था सबसे सुसंगत है? तो बासठ का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बर्फ छत्रकों और हिमशीतित जल की उपस्थिति के कारण। ठीक है फ्रेंड्स, तो बासठ का राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिएगा 63 नंबर क्वेश्चन है कि बृहस्पति ग्रह के चंद्रमाओं की खोज निम्न में से किस एक वैज्ञानिक ने की थी? तो 63 का right answer option number B यानी कि गैलीलियो ने किया था। अगला क्वेश्चन है 64 नंबर कि सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो 64 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है। अगला क्वेश्चन है 65 नंबर की सबसे भारी ग्रह कौन सा है? तो पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि बृहस्पति सबसे भारी ग्रह है। अगला क्वेश्चन है 66 नंबर कि सूर्य के गिर्द एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह अधिकतम समय लेता है या लेती है? तो 66 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बृहस्पति लेती है। अगला क्वेश्चन है 66 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्र है? तो 67 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि बृहस्पति। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 68 नंबर कि शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में लगभग कितना समय लेता है? तो 68 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 29.5 वर्ष यानी कि 29.5 वर्ष समय लेता है। 69 नंबर क्वेश्चन है कि किस ग्रह के चारों ओर वलय है? तो 69 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो ए हो जाएगा यानी कि शनि। तो शनि इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है कि शनि ग्रह, तो शनि ग्रह क्या है? तो सत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी यानी कि नेपच्यून से गर्म है। ठीक है, शनि ग्रह नेपच्यून से गर्म है। सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि टाइटन सबसे बड़ा चंद्रमा या उपग्रह है। तो सेवेंटी वन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि शनि का, तो शनि का टाइटन सबसे बड़ा चंद्रमा या उपग्रह है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है आपका कि यूरेनस सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में लगभग कितना समय लेता है? तो बहत्तर का A is the right answer यानी कि एट्टी फोर वर्ष यानी कि चौरासी वर्ष समय लेता है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री नंबर कि सूर्य की परिक्रमा में कौन सा ग्रह सर्वाधिक समय लेता है? तो तिहत्तर का D is the right answer यानी कि नेपच्यून, नेपच्यून लेता है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर नंबर कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन द्वारा सन 2006 में दी गई एक नई परिभाषा के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? तो चौहत्तर का सी इज द राइट आंसर यानी कि प्लूटो, तो प्लूटो क्या तो ग्रह नहीं है। सेवेंटी फाइव नंबर है कि सौर परिवार का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो पचहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बुध। अगला क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स नंबर की कौन सा ग्रह सौर जगत का सबसे दूर का ग्रह है? तो छिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि नेपच्यून वरुण। ठीक है, वरुण है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन नंबर की मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम कब रखा? तो सतहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। ठीक है, तो मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम रखा था उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी एट नंबर कि सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर है? तो कहाँ पे है? तो सेवेंटी एट का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी यानी कि चंद्रमा पे। तो सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी चंद्रमा पे स्थित है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन नंबर कि चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की की बात नहीं सुन सकते, क्योंकि क्यों नहीं सुन सकते? तो सेवेंटी नाइन का बी इज द राइट आंसर, क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है इसीलिए। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा eighty number eighty number question देखिएगा कि जब अर्धचंद्र होता है तो सूर्य पृथ्वी तथा चंद्र के बीच कौन सा कोण होता है? तो 80 का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा यानी कि नाइन्टी, नाइन्टी डिग्री। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए एटी वन नंबर है कि निम्न में से कौन सा ग्रह नहीं है? तो कौन सा ग्रह नहीं है फ्रेंड? तो एटी वन का A is the right answer कि चंद्रमा, तो चंद्रमा ग्रह नहीं है।
अगला क्वेश्चन है एट्टी टू नंबर कि जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो तो क्या होता है? तो एट्टी टू का right answer option number B, यानी कि उसका भार घट जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है एट्टी थ्री नंबर कि चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी है तो कितनी दूरी है? तो एट्टी थ्री का A is the right answer, यानी कि तीन सौ चौरासी हज़ार किलोमीटर दूरी है। अगला क्वेश्चन एट्टी फोर नंबर कि मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़े के समूह को क्या कहते हैं? तो 84 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 85 नंबर कि सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह एस्ट्रॉयड छोटे खगोलीय पिंड है, यह ये जिन ग्रहों के मध्य पाए जाते हुए हैं? तो 85 का B is the right answer, यानी कि मंगल और बृहस्पति के द्वारा। अगला क्वेश्चन है 86 नंबर कि हेल बॉब किसका नाम है? तो 86 का A is the right answer, यानी कि पुच्छल तारा का। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 87 नंबर क्वेश्चन है आपका कि उल्का यानी कि मेटोर है तो क्या है? तो 87 का B is the right answer, यानी कि ब्राह्म अंतरिक्ष के से पृथ्वी के जल वायुमंडल में प्रविष्ट हुए द्रव का अंश है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स अब पृथ्वी से रिलेटेड जितने भी टेस्ट हम लोग वो कवर करते हैं आज। देखिए तो हमारा ये क्वेश्चन क्या है 88 नंबर कि एक स्थान की जो सही अक्षांशीय स्थिति हो सकती है वह है, तो वह क्या है? तो 88 का C is the right answer, 45 degree दक्षिण। अगला क्वेश्चन है 89 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्लोब पर बृहत वृत्त नहीं है? तो 89 का D is the right answer, यानी कि 60 डिग्री उत्तर अक्षांश रेखा। अगला क्वेश्चन है 90 नंबर कि शून्य अंक शून्य अंश शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश अंश देशांतर अवस्थित है। तो 90 का right answer option number A सही हो जाएगा, यानी कि अटलांटिक महासागर में। अगला क्वेश्चन है 91 नंबर कि प्रधान यमयोत्तर यानी कि ध्रुव वृत्तीय तथा विषुवत भूमध्य रेखा का प्रतिच्छेदन बिंदु अवस्थित है, तो कहाँ पे है? तो 91 का A is the right answer, यानी कि अंध महासागर में। ठीक है, अंध महासागर में स्थित है। तो यहाँ पे अंध नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, यहाँ पे टाइप लग रहा है कि हिंद महासागर होना चाहिए। ठीक है, ये अंध महासागर नहीं हिंद महासागर में। ठीक है, तो यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, देख लीजिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है 92 नंबर कि काहिर का समय ग्रीनविच से दो घंटा आगे है, अतः यह स्थित है। तो 92 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 30 डिग्री पूर्व देशांतर पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है 93 नंबर कि जब एटी टू डिग्री तीस मिनट पूर्व देशांतर पर मध्यास मध्यास्त्र हो तब प्रातः के साढ़े छः किस देशांतर या अंश पर बजेंगे। तो 93 का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा हमारा, तो याद रखिएगा 93 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जीरो डिग्री पूर्व या पश्चिम पश्चिम पर, ठीक है। तो जीरो डिग्री जीरो डिग्री पूर्व या पश्चिम पर। अगला क्वेश्चन है 94 नंबर कि यदि दो स्थानों की स्थिति में 90 डिग्री देशांतर का अंतर है तब दोनों स्थानों के बीच समांतर होगा। तो 94 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि छः घंटे। अगला क्वेश्चन है 95 नंबर की कौन सा देशांतर प्रधान यमयोत्तर के साथ मिलकर ग्लोब पर बृहत वृत्त का निर्माण करता है। तो 95 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 180 डिग्री, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 96 नंबर कि नई सहस्त्र नई सहस्त्रावधि के सूर्योदय की प्रथम किरण भारत के किस एक यमयोत्तर में दिखाई दी। तो 96 का right answer option number D यानी कि 93 डिग्री 30 मिनट ईस्ट। अगला क्वेश्चन है 97 नंबर कि किसी स्थान का मानक समय स्टैंडर्ड टाइम निर्धारित करने का आधार होता है, तो किसे होता है, तो 97 का D is the right answer यानी कि प्रधान मध्यास्थ रेखा को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 98 नंबर कि प्रधान यमयोत्तर नहीं गुजरती है, तो 98 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि नाइजर से नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन है 99 नंबर कि किसी एक क्षण निम्नलिखित नगरों में से किसी एक में घड़ी समय अन्य तीन नगरों के घड़ी के समयों के समान नहीं होता है। तो 99 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आदिस अबाबा यानी कि इथोपिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है आपका कि जब आईएसटी यमयोत्तर मेरिडियन पर दोपहर होती है तब धरती पर एक अन्य स्थान पर लोग अपनी सुबह छः बजे की चाय ले रहे होते हैं, तो उस स्थान का देशांतर लॉन्गिट्यूड है, तो क्या है, तो हंड्रेड का जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि नब्बे डिग्री वेस्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन एक सौ एक नंबर कि अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा इंटरनेशनल डेट लाइन खींची जाती है, तो 101 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि प्रशांत महासागर से होकर खींची जाती है। अगला क्वेश्चन है एक सौ दो नंबर कि ग्लोब पर दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी नहीं होती है, तो 102 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी डी डी यानी कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर नहीं होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 103 नंबर क्वेश्चन है आपका कि यदि पृथ्वी के घूर्णन की दिशा उत्क्रमित कर दी जाए तो जब अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर दोपहर हो तो भारतीय मानक समय क्या होगा। तो 103 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि छः बज के तीस घंटे।
सिक्स पॉइंट थ्री जीरो घंटे, ठीक है, छः बज के नहीं सिक्स पॉइंट थ्री जीरो घंटे, थ्री जीरो घंटे। अगला क्वेश्चन देखिएगा 104 नंबर क्वेश्चन है क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जल डमरू मध्य अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो 104 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो फ्रेंड्स क्या हो जाएगा? तो याद रखिए ऑप्शन नंबर बी यानी कि बेरिंग जल डमरू मध्य, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए 105 नंबर कि किसी जहाज को सबसे कम समय में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए निम्न में से किसे मार्ग बनाना चाहिए? तो 105 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, यानी कि देशांतर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए 106 नंबर क्वेश्चन है कि किसी जगह का स्थानीय समय छः छः प्रातः है जबकि ग्रीनविच ग्रीनविच टाइम जीएमटी तीन प्रातः है, तो उस जगह का देशांतर रेखा क्या होगी? तो क्या होगी फ्रेंड्स? तो याद रखिएगा 106 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो right answer option number B यानी कि 45 डिग्री पूर्व हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है 107 नंबर कि पृथ्वी की भूमध्य रेखा की कुल लंबाई है लगभग, तो 107 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि चालीस हज़ार पैंतालीस किलोमीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 108 नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित समूहों में से किस एक के देशों में से भूमध्य रेखा गुजरती है? तो 108 का जो right answer option number B यानी कि कोलंबिया, केन्या और इंडोनेशिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 109 नंबर है कि भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? तो 109 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मैक्सिको से होकर नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन है 110 नंबर की भूमध्य रेखा गुजरती है तो कहाँ से गुजरती है? तो 110 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि केन्या से गुजरती है। 111 नंबर क्वेश्चन है आपका कि जिस अक्षांश पर वार्षिक तापांतर यानी कि एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर न्यूनतम होता है वह है, तो वह क्या है? तो 111 का ए इज राइट आंसर यानी कि भूमध्य रेखा। अगला क्वेश्चन 112 नंबर कि निम्नलिखित नगरों में से कौन सा एक भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो 112 का D is the right answer यानी कि सिंगापुर। अगला क्वेश्चन 113 नंबर कि भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों निम्न में से किस एक महाद्वीप से गुजरती है? तो 113 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि अफ्रीका से गुजरती है। अगला क्वेश्चन 114 नंबर कि मकर संक्रांति के समय कर्क रेखा पर दोपहर के सूर्य का उन्नतांश होता है, तो 114 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 66.5 डिग्री।
अगला क्वेश्चन है 115 नंबर कि कर्क रेखा नहीं गुजरती है, तो 115 का C is the right answer यानी कि ईरान से नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन 116 नंबर कि मकर रेखा नहीं गुजरती है, तो 116 का A is the right answer यानी कि बोलीविया से नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन 117 नंबर की किस तिथि को रात और दिन बराबर होते हैं, तो 117 का B is the right answer यानी कि तेईस तेईस सितंबर को दिन और रात बराबर होते हैं। अगला क्वेश्चन है 118 नंबर की विषुवत या इक्विनॉक्स, याद रखिएगा इक्विनॉक्स वर्ष के दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं होते हैं तो होता है क्या होता है, तो 118 का A is the right answer यानी कि 21 मार्च और 23 सितंबर को बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है 119 नंबर कि वर्ष वर्ष भर रात और दिन कहाँ बराबर होते हैं, तो 119 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि भूमध्य रेखा पर। अगला क्वेश्चन 120 नंबर कि उत्तरी गोलार्ध में कर्क संक्रांति के समय 12 घंटे का दिन होगा, तो 120 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि विषुवत रेखा पर 12 घंटे का होगा। अगला क्वेश्चन 121 नंबर कि उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे छोटा दिन होता है, तो क्या होता है, तो 121 का B is the right answer यानी कि 22 दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है। 122 नंबर क्वेश्चन है आपका कि किस तारीख को सबसे बड़ा दिन होगा, तो 122 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 21 जून को, तो 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है। अगला क्वेश्चन है आपका 123 नंबर कि दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन है, तो 123 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 22 दिसंबर को सबसे बड़ा दिन है। अगला क्वेश्चन 124 नंबर की ग्रीष्म अयनांत प्रतिवर्ष होता है, कब होता है, तो 124 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 21 जून को होता है। अगला क्वेश्चन 125 नंबर कि निम्नलिखित तिथियों में से किस में दोपहर को आपकी छाया सबसे छोटी होती है, तो 125 का C is the right answer यानी कि 21 जून को। अगला क्वेश्चन देखिएगा 126 नंबर क्वेश्चन है कि निम्न विद्वानों में से किन किसने सुझाव दिया है कि पृथ्वी के उत्पत्ति गैसों और धूल कणों से हुई है, तो 126 का D is the right answer की ओ शिमड ने। अगला क्वेश्चन 127 नंबर की पृथ्वी पर जीवन के प्रादुर्भाव का प्रथम जीवाश्म जीवाश्मी साक्ष्य है, तो 127 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि 3.5 मिलियन वर्ष पूर्व का है। अगला क्वेश्चन एक सौ अट्ठाईस नंबर की वलन क्रिया किसका परिणाम है, तो 128 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पर्वत निर्माणकारी बल का। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स चट्टाने, तो चट्टाने से जो भी क्वेश्चन टॉपिक है उसको हम लोग क्लियर करते हैं। ठीक है, देखिएगा चट्टाने से संबंधित क्वेश्चन को, एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि अवसादी शैलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो एक सौ उनतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये शैलें स्तरों में निक्षेपित हैं। अगला क्वेश्चन है एक सौ तीस नंबर कि बलुआ पत्थर एक परतदार चट्टान है क्योंकि वह, तो क्योंकि वह क्या है? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा एक सौ तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पानी के नीचे बनती है इसलिए। अगला क्वेश्चन है एक सौ इकतीस नंबर कि आग्नेय चट्टानों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो एक सौ इकतीस का C is the right answer, यानी कि वे क्रिस्टलीय तथा अक्रिस्टलीय दोनों ही होते हैं। अगला क्वेश्चन एक सौ बत्तीस नंबर कि अधोलिखित नीचे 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 लिखी कौन सी चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं? तो एक सौ बत्तीस का B is the right answer, यानी कि ग्रेनाइट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा एक सौ तैंतीस नंबर है कि निम्न में से कौन सा रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है? तो फ्रेंड्स एक सौ तैंतीस का क्या हो जाएगा? तो D is the right answer, यानी कि ग्रेनाइट। ठीक है, रूपांतरित चट्टान नहीं है। अब देखिए ज्वालामुखी, तो ज्वालामुखी से क्वेश्चन को देखते हैं। तो एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि ज्वालामुखी से सबसे अधिक कौन सी गैस निकलती है? तो एक सौ चौंतीस का A is the right answer, यानी कि जलवाष्प निकलती है। अगला क्वेश्चन एक सौ पैंतीस नंबर कि पृथ्वी के अंदर पिघले पदार्थ को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो एक सौ पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मैग्मा कहते हैं। अगला क्वेश्चन एक सौ छत्तीस नंबर कि लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर निर्मित चट्टानों को कहते हैं। तो एक सौ छत्तीस का जो फ्रेंड्स हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए, यानी कि प्लूटोनिक चट्टाने। ठीक है, अगला क्वेश्चन है एक सौ सैंतीस नंबर कि ज्वालामुखीय उद्गार नहीं होते हैं। तो एक सौ सैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बाल्टिक सागर में। ठीक है ना, बाल्टिक सागर में नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका एक सौ अड़तीस नंबर कि माउंट एटना है, तो माउंट एटना क्या है? तो एक सौ अड़तीस का C is the right answer, यानी कि एक ज्वालामुखी है। अगला क्वेश्चन है एक सौ उनचालीस नंबर कि ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेंस कहाँ स्थित है? तो एक सौ उनचालीस का D is the right answer, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला क्वेश्चन एक सौ चालीस नंबर कि मैना लोआ एक सक्रिय जलवायु है। तो एक सौ चालीस का B is the right answer, यानी कि हवाई द्वीप का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन नंबर कि मौना लोआ उदाहरण है, तो किसका उदाहरण है? तो एक सौ इकतालीस का A is the right answer, यानी कि सक्रिय ज्वालामुखी का।
ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, तो आपका जो भी अगर स्कोर होता है ना तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आपका डेढ़ सौ नंबर का क्वेश्चन का टेस्ट होता है और ये टॉपिक्स बाय टेस्ट है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग कमेंट करके बताइएगा और फ्रेंड्स कमेंट कीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगे। फ्रेंड्स फ्रेंड्स जरूर कमेंट कीजिएगा और लाइक करें तो वीडियो को अगर लाइक अभी तक नहीं किए होंगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ अब इसे लाइक एक बार ना जरूर कर लीजिएगा और अपने यूट्यूब चैनल pcsmaker को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आपको मैं इस पर साठ टेस्ट पढ़ाने वाला हूँ बीपीएससी के लिए। अब की बार बीपीएससी पार, बस इतना टारगेट रखिए, ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको क्लियर हो जाएगा, विश्वास रखिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 142 नंबर क्वेश्चन है कि अफ्रीका का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट किलिमंजारो अवस्थित है, तो कहाँ अवस्थित है? तो 142 का C is the right answer यानी कि तंजानिया में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन 143 नंबर कि किलिमंजारो है एक, तो क्या है? तो 143 का A is the right answer यानी कि आग्नेय आग्नेयगिरी ज्वालामुखी है, ठीक है, तो आग्नेयगिरी या ज्वालामुखी है वो, ठीक है। एक सौ चवालीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित ज्वालामुखियों में से किसे भूमध्य सागर का पर, प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? तो 144 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि स्ट्रोम्बोली, ठीक है। अगला क्वेश्चन 145 नंबर कि संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है, तो 145 का C is the right answer यानी कि किला किलायु किलायु है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 46 नंबर है भूकंप, ठीक है, तो भूकंप का टॉपिक क्वेश्चन देखते हैं क्या कि रिएक्टर पैमाने का उपयोग होता है नापने के लिए, तो 146 का A is the right answer कि भूकंप की तीव्रता नापने के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47 नंबर कि निम्नलिखित भाषाओं में सुनामी शब्द किस भाषा से संबंधित है, तो 147 का B is the right answer यानी कि जापानी भाषा से। अब देखिए महाद्वीप का क्वेश्चन देखते हैं, 148 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है, तो 148 का B is the right answer यानी कि अफ्रीका महाद्वीप सबसे बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एक सौ उनचास नंबर कि निम्न में से सबसे छोटा महाद्वीप कौन है, तो कौन है? तो एक सौ राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप है, तो कौन है दो सबसे छोटे महाद्वीप? तो डेढ़ सौ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऑस्ट्रेलिया और यूरोप आपके छोटे महाद्वीप है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका जो डेढ़ सौ वन हंड्रेड फिफ्टी क्वेश्चन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका स्कोर क्या हुआ फ्रेंड्स, ठीक। और फ्रेंड प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स कि आपको वीडियो कैसा लगा और स्कोर जरूर बताइएगा, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि आपके पूरे यूट्यूब में ऐसा वीडियो आपको नहीं मिलेगा। तो प्लीज़ आपको टॉपिक्स बाय टॉपिक्स आपको पढ़ाया जा रहा है, तो प्लीज़ बने रहिए अपने यूट्यूब चैनल pcsmaker पर। फिर मिलते हैं कल एक नए प्रैक्टिस टेस्ट के साथ। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।